नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ RAMENDRA SINGH CHAUHAN। भारत में मुस्लिम्स की आबादी 20 करोड़ से भी अधिक है। इनमें से अधिसंख्य परिवार यानी अधिसंख्य मुस्लिम्स और उनके बच्चे बेहद बदहाल स्थिति में हैं। मुस्लिम्स तबके की विकास के लिए और उसकी तरक्की के लिए, उसकी शिक्षा के लिए, उसकी बदहाली दूर करने के लिए करीब दो दशक पहले वर्ष 2005 में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने देश के मुसलमानों की सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक स्थिति का अध्ययन करने के लिए जस्टिस राजिंदर सच्चर की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया था। इस कमेटी ने 30 नवंबर 2006 को सच्चर कमेटी द्वारा तैयार बहुचर्चित रिपोर्ट भारत के मुस्लिम समुदाय की सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक स्थिति को लोकसभा में पेश किया था। जी हाँ, इसमें साफ तौर पर बताया गया था कि मुसलमानों की, भारत के मुसलमानों की स्थिति क्या है और कैसी है। सच्चर कमेटी ने अपने निष्कर्षों में बताया था कि भारत में मुसलमान आर्थिक, शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए हैं, लिहाजा सरकारी नौकरियों में उन्हें उचित प्रतिनिधित्व नहीं मिल पाता और बैंक लोन लेने में मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, जिससे वह रोजगार की दिशा में, उद्योग की दिशा में आगे नहीं बढ़ पाते। कई मामलों में मुस्लिम गरीब तबके की स्थिति अनुसूचित जाति जनजातियों से भी बदतर है, यानी खराब है। रिपोर्ट में यह भी बताया गया था, यह भी कहा गया था कि 6 वर्ष से 14 वर्ष की आयु वर्ग के एक चौथाई मुस्लिम बच्चे या तो स्कूल जाना ही नहीं चाहते या बीच में पढ़ाई छोड़ देते हैं या जाते नहीं हैं। मैट्रिक स्तर पर मुस्लिमों की शैक्षणिक उपलब्धि 26% के राष्ट्रीय औसत के मुकाबले केवल 17% है और मात्र 50% मुस्लिम बच्चे ही मिडिल स्कूल पूरा कर पाते हैं, जबकि मिडिल स्कूल की राष्ट्रीय दर बासठ फीसदी है।
जिस साल सच्चर कमेटी की सिफारिशें आई, उसी साल सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय से एक अलग, एक नए अल्पसंख्यक मंत्रालय का गठन किया गया। अब हालात यह है कि भारत का बजट यानी भारत सरकार का बजट अमूमन बढ़ता रहता है और ख़ास यह है कि अल्पसंख्यक मंत्रालय का बजट कम हो रहा है। अब देखें तो 2014-15 में अल्पसंख्यक मंत्रालय का बजट 3,734 करोड़ रुपए था, जो कि वर्ष 2023-2024 में छह सौ सैंतीस करोड़ रुपए से घटकर, यानी छह सौ सैंतीस करोड़ रुपए घटकर तीन हजार सत्तानवे करोड़ हो गया। यानी अल्पसंख्यक मंत्रालय के बजट में करीब 17% की कटौती की गई है, यानी भारी कमी की गई है। तो कहीं ना कहीं इसका फर्क, इसका असर अल्पसंख्यक समुदाय पर पड़ेगा, उनके बच्चों पर पड़ेगा, उनके बच्चों की शिक्षा पर पड़ेगा। इतना ही नहीं, बहुत सारी चीज़ें हैं। अब देखें, भारत सरकार ने 1 फरवरी 2023 को वित्त वर्ष 2023-24 का बजट पेश किया था। वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण ने इस बजट में अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय को तीन हजार सत्तानवे करोड़ साठ लाख रुपए जारी किए, जो कि साल 2022-23 के बजट से अड़तीस दशमलव तीन प्रतिशत कम है। यह एक विस्तृत रिपोर्ट न्यूज लॉन्ड्री पोर्टल ने अपने पोर्टल पर दी है, जिस पर साफ-साफ बहुत कुछ दिख रहा है कि किस तरह से भारत सरकार ने अल्पसंख्यक मंत्रालय का बजट कम किया है। साल 2022-23 में अल्पसंख्यक मंत्रालय का बजट 5020 करोड़ 50 लाख रुपए था। हालाँकि सरकार पिछले साल भी बजट में आवंटित राशि को खर्च नहीं कर पाई थी, यानी मंत्रालय इस धनराशि को जो आवंटित हुई थी धनराशि, उसे खर्च नहीं कर पाया था। मंत्रालय द्वारा कुल बजट का सिर्फ सैंतालीस दशमलव नौ प्रतिशत ही खर्च किया गया था। संशोधित बजट में भी बताया गया था कि कुल 5020 करोड़ रुपए 50 लाख रुपए में से मंत्रालय 2612 करोड़ छियासठ लाख रुपए ही खर्च किए गए।
इतना ही नहीं, केंद्र सरकार यानी भारत सरकार ने अल्पसंख्यक विभाग की तीन प्रमुख छात्रवृत्तियों को भी बंद कर दिया था। इनमें मौलाना आज़ाद फेलोशिप, आठवीं कक्षा तक के लिए प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति और पढ़ो प्रदेश स्कीम को भी बंद कर दिया गया। छात्रवृत्ति बंद होने के बाद विपक्षी दलों के अलावा, यानी जो सत्ता में दल है उसके सांसद, भाजपा सांसद प्रीतम मुंडे ने फिर से छात्रवृत्ति शुरू करने की बात सदन में उठाई थी। वहीं कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा था कि छात्रवृत्ति बंद कर गरीब छात्रों को वंचित करने के पीछे सरकार का मंतव्य क्या है, यह सरकार को स्पष्ट करना चाहिए। इन गरीब विद्यार्थियों के हक का पैसा मारकर सरकार कितनी कमाई कर लेगी या कितना पैसा बचा लेगी। बात यहीं खत्म नहीं होती है। भारत सरकार के वित्त सचिव टीवी सोमनाथन ने बजट के बाद कहा था कि शिक्षा में अधिक पैसे लगाने से कुछ भी हासिल नहीं होगा। साफ है कि वित्त सचिव का जो कहना है कि वह बजट में शिक्षा के लिए अधिक पैसा नहीं देना चाहते हैं, तो इससे साफ है कि क्या अल्पसंख्यकों की शिक्षा पर जानबूझकर कुठाराघात किया जा रहा है। उनके इस बयान की झलक इस बार के बजट में भी दिखी और अल्पसंख्यकों के शिक्षा सशक्तिकरण बजट में पिछले साल की तुलना में 33% की कटौती की गई। शिक्षा सशक्तिकरण बजट के में कुल सात योजनाएँ हैं, जिसमें से तीन स्कॉलरशिप बंद हो गई हैं। इन सातों योजनाओं का साल 2022-23 में कुल बजट 2515 करोड़ रुपए था। वहीं साल 2023-24 में यह आंकड़ा घटकर सोलह करोड़ रुपए हो गया, यानी इस राशि में भी 826 करोड़ रुपए की धनराशि की कटौती कर ली गई, जो कि कुल रकम का बत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत है। इतना ही नहीं, पिछले बजट में जो आवंटित किया गया था बजट, सरकार उसमें से भी करीब 931 करोड़ रुपए खर्च नहीं कर पाई। इतना ही नहीं, यूपीएससी, एसएससी और राज्य पीएससी द्वारा आयोजित प्रारंभिक परीक्षाओं को पास करने वाले अल्पसंख्यक उम्मीदवारों को वित्तीय सहायता देने के लिए नई उड़ान छात्रवृत्ति को इस वर्ष कोई बजट नहीं दिया गया।
जबकि पिछले साल इस स्कालरशिप के लिए आठ करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया था। बजट तो शून्य कर दिया गया है, लेकिन यह साफ नहीं है क्या है, कैसे है, सरकार क्या सोचती है इस छात्रवृत्ति के बारे में। इसी तरह से मेधावी छात्रों को व्यावसायिक और तकनीकी पाठ्यक्रमों में आगे पढ़ने के लिए आर्थिक रूप से सहायता देने के लिए मेरिट कम मीन्स छात्रवृत्ति योजना को पिछले साल की तुलना में 321 करोड़ रुपए कम मिले हैं, जो कि इसके बजट में लगभग 88 प्रतिशत की गिरावट है। आपको यह भी बता दें कि 2014 से 2022 के बीच इस योजना में हर साल औसतन डेढ़ लाख से ज़्यादा आवेदक लाभान्वित हुए हैं। नया सवेरा योजना के बजट में इस साल बासठ प्रतिशत की कटौती की गई है। साल 2022-23 में उन्यासी करोड़ रुपए आवंटित किए गए थे, जिसे इस साल घटाकर 30 करोड़ रुपए कर दिया गया है। इस योजना के तहत अल्पसंख्यक समुदाय के गरीब छात्रों को प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए मुफ्त कोचिंग की सुविधा प्रदान की जाती है। हालाँकि एक स्कीम है जिसके बजट में सरकार ने इस साल बढ़ोतरी की है। पोस्ट मैट्रिक स्कीम के लिए साल 2022-23 में 515 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, जो इस साल के बजट में बढ़ाकर एक हज़ार पैंसठ करोड़ रुपए कर दिए गए हैं। यानी इस योजना के बजट में 106 प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। इस तरह से पूरे परिदृश्य में देखें तो अल्पसंख्यकों के लिए कई योजनाएँ समाप्त हो गई, स्कॉलरशिप समाप्त हो गई। अब सवाल यह उठता है कि क्या अल्पसंख्यक समाज यानी मुस्लिम समुदाय अपने बच्चों को पढ़ाना नहीं चाहता है या अपने बच्चों को आगे नहीं बढ़ाना चाहता है या उनके विकास के लिए वह कुछ नहीं सोचता है? क्योंकि अगर भारत सरकार का बजट जो आवंटित होता है, आरक्षित होता है, अगर मंत्रालय का वह पैसा खर्च नहीं हो पाता है तो इसका मतलब है कि योजनाओं में नीचे से आने वाले आवेदनों में कहीं ना कहीं बड़ी कमी रहती है। तो इससे एक बड़ा सवाल उठता है कि क्या अल्पसंख्यक समुदाय अपना विकास नहीं चाहता है या वह तरक्की नहीं चाहता है या वह नौकरी पेशा क्षेत्र में नहीं जाना चाहता है, जिससे क्योंकि जब वह शिक्षा हासिल करेगा तभी वह कहीं आगे बढ़ पाएगा नौकरी पेशा क्षेत्र में।
या अगर पढ़ लिख पाएगा तो उद्योग धंधे लगाएगा, कारोबार करेगा। इस तरह से पूरे सीन में देखें तो एक बड़ा सवाल उठता है कि क्या अल्पसंख्यक समुदाय यानी मुस्लिम समुदाय अपना विकास नहीं चाहता है? क्योंकि भारत सरकार ने पहले बजट दिया, वह बजट खर्च नहीं हो पाया। बजट खर्च ना होने के पीछे एक बड़ा कारण साफ तौर पर सामने आता है, या तो नौकरशाही कहूँ कहीं अड़ंगे लगा रही है या फिर आवेदन नहीं आते हैं, जिसकी वजह से बजट खर्च नहीं हो पाता है। आपने इस वीडियो को देखा, आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो, आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। दोस्तों, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आप लाइक करते हैं तो हमारा प्रोत्साहन होता है, हमारा मोटिवेशन होता है। आपने वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत।